नमस्कार दोस्तों, bihar PRT भर्ती को लेकर जो अपडेट मैं लेकर आया हूं वो आपको देखना ज़रूरी है, क्योंकि अगर अभी आप नहीं देखेंगे तो आप बाद में ये मत कमेंट करिएगा सर कि आपने बताया नहीं था, आपको बताना चाहिए था। जी हाँ, ये पहले हम आपको एक अपडेट दे दें डीवी को लेकर। जिन अभ्यर्थियों का चयन हुआ है तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर अभी एक नोटिस आई है और पुरानी नोटिस में क्या मतलब है और क्या उसको करना है, इस चीज़ को लेकर हम बहुत बड़ी खबर आई जिसको हम स्पष्ट करेंगे। आपका इंतज़ार खत्म हो, क्योंकि आप लगातार कमेंट कर रहे थे, तो साफ तौर पर एक और लेटेस्ट अपडेट आ चुकी है, नोटिस आ चुकी है, उसके आधार पर हम सब कुछ स्पष्ट आपको कर देंगे। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। खास तौर पर और जो यहाँ पर डीएलएड की अभ्यर्थी हैं, जो पीआरटी में जिनका चयन हुआ है, ठीक है, उन वो अभ्यर्थी जरूर बने रहें। वीडियो को लाइक और फिर से कह रहा हूं, रिक्वेस्ट कर रहा हूं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लीजिए, क्योंकि बहुत सारी लेटेस्ट अपडेट भर्ती को लेकर आ रही हैं और वो सभी आप तक मैं पहुंचा रहा हूं, लेकिन उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, तभी आप उससे अपडेट हो पाएंगे। सुबह मैंने आपको एक वीडियो के माध्यम से ये जानकारी दी है कि जो उर्दू बंगला, ठीक है, जो उर्दू और BANGLA PRT वाले अभ्यर्थी हैं, यानी कि एक सौ एक से पाँच वाले हैं उर्दू बंगला वाले, वह 22 तारीख को अपने जिले में जाकर काउंसलिंग करवा सकते हैं। ये बिल्कुल सच है, लेकिन अभी जो नोटिस आया वो देखिए, उससे पहले थोड़ा इसे समझ लीजिए। आपने अगर नहीं देखा या देखा समझ लीजिए। एक प्रेस विज्ञप्ति बिहार शिक्षा विभाग ने जारी की थी कल, ठीक है, जिसमें उन्होंने कहा है कि 20 तारीख से हम पीआरटी की काउंसलिंग करवा रहे हैं, जो कि इस तरह से उन्होंने जारी किया, ठीक है। उन्होंने कहा कि हम 20 तारीख से 25 तारीख तक यहाँ पर पीआरटी की काउंसलिंग करवाएंगे, ठीक। और यहाँ पर उन्होंने केवल पीआरटी सामान्य की जो लिस्ट है वो यहाँ पर लिस्ट क्रमांक दे रखा है। तो ये कब से होनी है? 20 से 25, याद रखिएगा उर्दू और बंगला वाले। अब देखिए लेटेस्ट अपडेट क्या आई है। सबसे बड़ी लेटेस्ट अपडेट आई है उर्दू और BANGLA PRT वाले अभ्यर्थियों की, क्योंकि यही लगातार कमेंट कर रहे थे कि सर हमारा डीवी कब होगा, हम कब जाएं, हम कब जाएं। तो देखिए मैंने आपको बताया, एक आप 22 तारीख तो जा ही सकते हैं। दूसरा, दूसरा आप ये देखिए, ये देखिए, ये जो आदेश आया है ये औरंगाबाद का है, प्राथमिक विद्यालय अध्यापक, यहाँ पर डीवी शुरू हो चुकी है, ठीक। अब यहाँ पर देखिए पेज वाइज काउंटर बनाए गए बनाए गए सबके, ठीक। यहाँ पर ये आप देखिए बहुत बड़ी बात है कि उर्दू का भी डीवी दोस्तों हो रहा है, ठीक है। यानी कि ये मैंने आपको सुबह बताने को सोचा था लेकिन कंफर्म नहीं था, इसलिए मैंने आपको बताया नहीं। अब कंफर्म हो चुका है। अब आप बात को समझ लीजिए अच्छे से। एक तो आप 22 तारीख को, ठीक है, 22 अक्टूबर को भी जाकर किसी भी जिले में, जिस भी जिले में आपका सिलेक्शन हुआ है, आप अपना डीवी करवा सकते हैं, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा सकते हैं। नहीं तो 20 तारीख से, यानी कि आज से पीआरटी का यहाँ पर डीवी शुरू हो चुका है और कब तक, अभी मैंने आपको बताया है 25 तक शायद चलेगा, ठीक है, 25 तक चलेगा। तो ये जिस बीच में 20 से 25, 24, जिस बीच में ये डीवी प्रोग्राम हो रहा है, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये देखिए 25 है, ठीक है, 20 तारीख से, यानी आज से लेकर 25 तारीख तक ये डीवी का प्रोग्राम चल रहा है पीआरटी का। तो इस बीच में, ठीक है, 20 से 25 के बीच में जिस भी जिले में आपका सिलेक्शन हुआ है, आप किसी दिन भी जाकर उर्दू बंगला वाले अभ्यर्थी अपना डीवी करवा सकते हैं। इस नोटिस से ये चीज़ स्पष्ट हो चुकी है कि उर्दू और बंगला वाले अभ्यर्थी कम हैं, तो उनके लिए कोई अलग से दिन निर्धारित नहीं किया गया है। 20 से 25 के बीच में पीआरटी का डीवी हो रहा है, उसी बीच में वह अपने ज़िले में जाकर अपनी अलग से काउंसलिंग करवा सकते हैं, उनके लिए कोई भी समस्या नहीं होगी। तो अगर आप उर्दू बंगला किसी से भी हैं, उन अभ्यर्थियों को मैंने आप यहाँ पर डेट दे दी है, आप जाएँ, आप आज चले जाएँ, कल चले जाएँ, परसों चले जाएँ, जिस दिन भी आप चाहें जाकर काउंसलिंग करवा लें, क्योंकि आगे मौका मिलेगा या नहीं मिलेगा अभी कंफर्म नहीं है। बाकी जैसे कंफर्म होगा हम आपको उसकी भी अपडेट ज़रूर कर देंगे। और आगे अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।